जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे jivitputrika vrat यानी जितिया व्रत साल 2022 में कब रखा जाएगा, इसकी सही तारीख क्या होगी। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि आपको जितिया व्रत का पारण किस समय करना है। इसके अलावा हम बात करेंगे nahay khay से लेके व्रत पारण तक की संपूर्ण विधि और नियम क्या हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को jivitputrika vrat या जितिया व्रत रखा जाता है। जितिया का व्रत बहुत ही कठिन व्रत होता है। ये व्रत माताएं अपनी संतान की लंबी आयु के लिए रखती हैं। जितिया व्रत निर्जला होता है। माताएं अपने बच्चों की समृद्धि और सुखी जीवन के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। इस व्रत में अन्न जल का त्याग कर माताएं संतान की दीर्घायु, आरोग्य और सुखी जीवन की कामना के लिए इस व्रत को करती हैं। दोस्तों, ये व्रत बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में किया जाता है। ये तीन दिवसीय व्रत है जो कि अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि से लेकर नवमी तिथि तक चलता है। इस त्यौहार के पहले दिन को nahay khay कहते हैं और दूसरे दिन निर्जला व्रत रखा जाता है, जिसे खुरजितिया के नाम से जाना जाता है। और वहीं व्रत के तीसरे दिन जितिया व्रत का पारण होता है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में जीवित्पुत्रिका का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि साल 2022 में जीवित्पुत्रिका का व्रत 17 सितंबर 2022 से लेकर 19 सितंबर 2022 तक चलेगा। ये तीन दिनों का उपवास होता है, जिसका पहला दिन nahay khay का होता है, जो कि इस साल 17 सितंबर 2022 दिन शनिवार को पड़ेगा। और सप्तमी तिथि की शुरुआत 16 सितंबर 2022 की दोपहर को बारह बजकर उन्नीस मिनट पर हो जाएगी और सप्तमी तिथि की समाप्ति 17 सितंबर 2022 की दोपहर को दो बजकर चौदह मिनट पर होगी। और जीवित्पुत्रिका का दूसरा दिन खुरजितिया कहलाता है। ये जीवित्पुत्रिका का मेन दिन होता है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत करती हैं। इस बार निर्जला व्रत 18 सितंबर 2022 दिन रविवार को किया जाएगा और अष्टमी तिथि की शुरुआत 17 सितंबर 2022 की दोपहर को दो बजकर चौदह मिनट पर हो जाएगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 18 सितंबर 2022 की शाम को चार बजकर बत्तीस मिनट पर होगी। तो दिया तिथि की मान्यता के अनुसार जीवित पुत्रिका का निर्जला व्रत 18 सितंबर 2022 दिन रविवार को रखा जाएगा। और बात करें जितिया व्रत के पारण की, तो जितिया व्रत का पारण 19 सितंबर 2022 दिन सोमवार को होगा। और जितिया व्रत का पारण हमेशा नवमी तिथि में सूर्योदय के बाद करना चाहिए और 19 तारीख को सूर्योदय सुबह छः बजकर आठ मिनट पर होगा। तो आप जितिया व्रत का पारण 19 सितंबर को सुबह छः बजकर आठ मिनट के बाद करें, यही श्रेष्ठ रहेगा। चलिए अब बात करते हैं जीवित पुत्रिका की विधि और नियम क्या हैं। nahay khay से लेकर जितिया व्रत के पारण तक आपको क्या-क्या करना चाहिए। दोस्तों, jivitputrika vrat के पहले दिन को nahay khay कहते हैं। इस दिन महिलाएं स्नान के बाद एक ही समय भोजन करती हैं। इसके बाद वे पूरा दिन कुछ नहीं खाती हैं। nahay khay में महिलाएं नदी, नहर, तालाब में स्नान करती हैं और जो महिलाएं बाहर जाकर स्नान नहीं कर सकती वह घर पर ही अपने नहाने वाले पानी में गंगा जल और तिल मिलाकर स्नान कर सकती हैं। इसके बाद महिलाएं अपने मन में जीमूत वाहन को याद करके व्रत का संकल्प जरूर करें और भगवान जीमूत वाहन से प्रार्थना करें कि वे आपका व्रत निर्विघ्न पूर्ण करके आपको व्रत का पूरा फल प्रदान करें। दोस्तों, स्नान करने के बाद माताएं विशेष प्रकार के व्यंजन खाती हैं। जो महिलाएं नॉनवेज खाती हैं वे मरुआ माछ खाकर अपना व्रत शुरू कर सकती हैं, लेकिन जो महिलाएं वेजिटेरियन हैं वे इस दिन झिंगनी यानी सतपुतिया, नोनी का साग, मंडुआ की रोटी, पुआ, ठेकुआ, झोर भात आदि चीज़ें खाकर व्रत को शुरू करती हैं। दोस्तों, ये भोजन आपके स्थानीय नियमों के अनुसार हो सकता है। आपके परिवार में जो परंपरा हो आप उसी प्रकार से अपने व्रत को शुरू करें। एक बात बता दूं कि स्वयं भोजन करने से पहले आप नेनुआ के पत्ते पर जीमूत वाहन को भोजन जरूर निकालें। इसके बाद थोड़ा सा भोजन चील और सियारन को निकालें। फिर इसके बाद पितरों के लिए भी भोजन जरूर निकालें और ये भोजन आप छत पर खुले स्थान पर रख दें। इसके बाद ही आप भोजन ग्रहण करें। दोस्तों, कुछ जगहों पर नहाए खाए वाले दिन ओठगन की विधि या सरगी की रस्म भी की जाती है। तो यदि आपके यहाँ सरगी खाई जाती है तो आप सरगी खा सकती हैं। इसमें आप अष्टमी तिथि शुरू होने से पहले और सूर्योदय होने से पहले महिलाएं उठकर मीठा भोजन करती हैं, ध्यान रखें कि सरगी में आप तीखा, मसालेदार, तामसिक भोजन ना करें, प्याज लहसुन का भी भोजन ना करें, आप सिर्फ मीठा सात्विक भोजन ही ग्रहण करें। चलिए अब बात करते हैं व्रत के दूसरे दिन की, जो कि मेन दिन होता है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं, जिसे खुरजितिया कहते हैं। दोस्तों, जितिया व्रत की पूजा प्रदोष काल में अष्टमी तिथि में की जाती है। इस दिन माताएं जीमूत वाहन की पूजा करती हैं। आप पूजन के लिए जीमूत वाहन की कुसा से निर्मित प्रतिमा बनाएं और इसके साथ ही गाय के गोबर या मिट्टी से चील और सियारिन की भी प्रतिमा जरूर बनाएं। इसके बाद आप जीमूत वाहन की विधिवत पूजा अर्चना करें। आप जीमूत वाहन को रोली अक्षत अर्पित करें, फूल माला चढ़ाएं और प्रसाद में फल जरूर चढ़ाएं, जिसमें आप खीरा जरूर चढ़ाएं और कुछ मीठा भी जरूर बनाएं। मीठे में आप चना और बाजरे से बनी चीज़ों का भोग लगा सकती हैं या इसके अलावा आप सफ़ेद मिठाई का भोग भी लगा सकती हैं। या कहीं-कहीं महुए को पीसकर उसमें गेहूं का आटा मिलाकर पूड़ी या पुए बनाए जाते हैं और उसका भोग लगाया जाता है। इसके बाद आप धूप दीप जलाएं और साथ ही चील और सियारिन की भी पूजा करें। आप उनके माथे पर लाल सिंदूर का टीका लगाएं। इसके बाद नेनुआ के पत्ते पर या तरोई के पत्ते पर जो आपने जितिया बनवाई है उसको रखकर उसकी भी पूजा करें। तत्पश्चात जीवित पुत्रिका व्रत की कथा सुनें या पढ़ें। फिर इसके बाद जीमूत वाहन की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। चलिए अब बात करते हैं jivitputrika vrat के तीसरे दिन की। इस दिन जितिया व्रत का पारण किया जाता है और पारण के बाद कुछ भोजन ग्रहण किया जाता है। दोस्तों, व्रत पारण में आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि व्रत का पारण हमेशा नवमी तिथि में ही करें। नवमी तिथि में सूर्योदय के बाद आप जितिया व्रत का पारण करें। इस दिन महिलाएं नहा धोकर सूर्य भगवान को जल चढ़ाती हैं, पूजा पाठ करने के बाद व्रत खोलती हैं। इस दिन भी कुछ विशेष नियम हैं। ध्यान रखें कि व्रत पारण के दिन कुछ भी खाने से पहले आप ब्राह्मण को दान दक्षिणा अवश्य दें, उन्हें सीधा अवश्य दान करें या उन्हें भोजन कराएं। इसके बाद ही आप अपने व्रत का पारण करें। दोस्तों, कहीं-कहीं व्रत पारण में केरुआ का दाना जो भिगो कर रखा जाता है, उसके साथ-साथ सतपुतिया, नोनी का साग, झिंगनी के अंदर के जो बीज होते हैं, ये सब गाय के दूध के साथ निगल कर व्रत खोला जाता है। और अगर दूध ना मिले तो आप पानी से भी निगल कर अपने व्रत का पारण कर सकती हैं। इसके बाद ही भोजन ग्रहण किया जाता है। इस दिन भी महिलाएं विशेष भोजन करती हैं, जिसमें नोनी का साग, मंडुआ की रोटी, ये सब फिर से बनाकर खाती हैं। इस तरह से जीवित पुत्रिका का व्रत तीन दिनों तक रखा जाता है।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।